कुछ भाई ऐसे भी हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके बेटे को जवानी ही में पकड़ लिया गया है और नाहक जेल में डाला गया है। कुछ लोग हैं, कुछ माँ बाप परेशान हैं, उनको कोई वकील नहीं मिल रहा है, कैसे इंतज़ाम करे, परेशान है। परेशानी अगर आपके साथ है, अल्लाह आपकी परेशानी को दूर करे। दुआएं हमारी आप लोगों के साथ है कि अल्लाह आप लोगों की परेशानी को दूर कर दे। आप लोग भी बोलिए आमीन, ज़ोर से बोलिए आमीन। आप गौर करें, Yusuf Alaihi Salam jail में है। Yusuf Alaihi Salam की ज़िंदगी पढ़िए, उनके बाप याकूब अलैहि सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी पढ़िए, तो आपका जो अपना गम है जेल वगैरह के सिलसिले में, परेशानी के सिलसिले में कम हो जाएगा। ज़रा सा कुछ ना कुछ मरहम पट्टी तो हो ही जाएगी, ज़ख़म जो है ज़रा हल्का तो हो ही जाएगा। Yusuf Alaihi Salam को भाइयों ने क्या किया, kunwe में डाल दिया। Kunwe से अल्लाह ने निकाला। आप गौर करें, kunwe में डाला, kunwe से अल्लाह ने निकाला। इसलिए सूरह यूसुफ को तो बार बार पढ़नी चाहिए। गम को हल्का करने का बेहतरीन ज़रिया, बेहतरीन सूरह वो। पूरे कुरान करीम ही बेहतरीन है, लेकिन सूरह यूसुफ जो ज़ाहिरी परेशानी है, समाजी परेशानी है, अगर हम और आप उसको पढ़ेंगे तो ऐसी ऐसी चीज़ें मिलेगी कि अकल दंग रह जाएगी। भाइयों ने kunwe में डाला, अब kunwe में डालने के बाद निकलता कौन है? अल्लाह ने बचा लिया। जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। ऊपर वाला रखना चाहेगा तो दुनिया की कोई ताकत मिटा सकती है। तो पता ये चला कि सब लोग मिल के भी आपको कहीं डालना चाहें, जब तक रब न चाहे कुछ नहीं हो सकता है। तो सब भाइयों ने मिलकर डाल दिया, अल्लाह ने निकाल लिया। Kunwe से निकले, एक घर में चले गए Misr के अंदर, अल्लाह ने वहाँ जगह दे दी। देखिए ज़ाहिरी असबाब कुछ भी नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला कैसे अपने बंदों के रहने सहने का इंतज़ाम करता है। लोग घबराए हुए हैं, क्या होगा, कहाँ रहेंगे, क्या करेंगे, अल्लाह इंतज़ाम करने वाला। आपने कोशिश करना, जायज़ तरीका इख्तियार करना, घबराने की बात नहीं। Yusuf Alaihi Salam को अज़ीज़ Misr ने ख़रीद लिया और Yusuf Alaihi Salam kunwe से निकल कर एक घर में चले आए। अब घर के अंदर जब आए तो पहले तो भाइयों की परेशानी से परेशान थे, यानी घबराहट थी, भाइयों ने परेशान किया, तकलीफ़ में डाला, लेकिन सब्र किया उन्होंने, तकवा की ज़िंदगी इख्तियार की। अब वो अज़ीज़ Misr के घर के अंदर हैं, तो अज़ीज़ Misr की बीवी के ज़रिए आजमाए गए। और बड़ी आजमाइश, औरतों वाली आजमाइश जो है एक बड़ी आजमाइश है। नौजवानों के लिए बड़ा पैगाम है, अगर कोई ऐसी आजमाइश में है तो उसे सब्र करना चाहिए और मौका देखकर चौका नहीं मारने का। कुछ लोग बोलते हैं अरे मौका मिला हुआ चौका मार लो, अरे सेठानी खुद ही बुला रही है ना। जी नहीं, अल्लाह वाले क्या करते, हमेशा अल्लाह से डरते तो अल्लाह उनके लिए रास्ते निकालते। कुएं से अल्लाह ने निकाला। अब यहाँ अजीज़ मिस्र के घर के अंदर मौजूद है तो अजीज़ मिस्र की बीवी ने दरवाज़ों को बंद कर दिया। अब देखिए औरत का एक चेहरा यहाँ दिखाया जा रहा है। सूरह यूसुफ सूरह नंबर बारह में आयत नंबर तेईस से आयत नंबर उनतीस तक पढ़िए। वरावदतुल्लती हुआ फ़ी बैतिहा अन नफ्सी वग़ल्लक़तिल अबवाब वक़ालत हई तलक क़ाल मआज़ अल्लाह, कि उस औरत ने बहलाया फुसलाया, दरवाज़ों को बंद कर दिया। अब यहाँ कौन देख रहा है? दरवाज़ों को बंद कर दिया। उसने खुद कहा गलत काम करो, लेकिन Yusuf Alaihi Salam ने कहा मैं अल्लाह से डरता हूँ, कोई देखे ना देखे लेकिन ऊपर वाला देख रहा है। ये चीज़ अगर पैदा हो गई आपके लिए रास्ते खुल जाएंगे। परेशानी क्या हो रही है कि हम और आप ज़ाहिरी चीज़ों की तरफ चले जाते हैं, अल्लाह रास्ते कैसे निकालता है। Yusuf Alaihi Salam आगे आगे भागे, वो पीछे पीछे भागी। कुर्ता जो है पीछे से फटा हुआ है, तो एक था गेट पर था, तो उसने क्या कहा, क्योंकि अजीज़ मिस्र भी आ गए, अब बीवी भी है उसकी, तो अजीज़ मिस्र से उसकी बीवी ने कहा क्या ख्याल है आपका कि अगर आपकी बीवी के साथ कोई गलत करे तो उसकी सज़ा सख्त होनी चाहिए, जेल में जाना चाहिए। बहुत भोली बन गई, जबकि ख़ुद ही उसने ऐसा किया था। लेकिन एक तो ऐसा आदमी था जिसने साथ दिया Yusuf Alaihi Salam का, और उसने एक बात कही, और वो आदमी जो था उस औरत के ख़ानदान में से था या उसी के रिश्तेदारों में से था, कोई ना कोई था। तो उसने ये कहा कि अगर कुर्ता पीछे से फटा हुआ है तो Yusuf Alaihi Salam सच्चे हैं, और कुर्ता अगर आगे से फटा हुआ है तो वो औरत सच्ची है। तो देखा गया तो कुर्ता जो है वो पीछे से फटा हुआ है, तो इसका मतलब ये कि वो आगे आगे भाग रहे थे, वो पीछे पीछे टान रही थी। और अगर आगे से फटा होता तो इसका मतलब ये कि वो अपने आप को बचा रही थी। तो उसके बाद अजीज़ मिस्र ने कहा यूसुफ आरिज़ अन हाज़ा वस्तग़फिर लिज़म्बिक इन्नके कुन्त मिनल ख़ातिईन, यूसुफ आप छोड़ दीजिए, और अपनी बीवी से कहा जाओ अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो, तुम गलती करने वालों में से हो, तुमने गलतियां की है। पता ये चला एक बड़ी Aazma'ish आ गई, एक बड़ी Aazma'ish. कितनी परेशानी हुई होगी। आदमी के खून के अंदर गर्मी है, और जब गर्मी रहे खून में ना, और सामने बुराई के लिए हर चीज़ मौजूद हो, तो देखिए दिल कैसे कांपने लगता है, धड़कता है, आंख किस तरह फड़फड़ाने लगती है, खून के अंदर गर्मी आ जाती है, समझ नहीं पाता क्या करे, और कोई चीज़ इधर से उधर हो जाए परेशान हो जाता है। आप कुछ लोगों को देखिएगा जो इधर उधर करते रहते, अरे ये छूट गया, वो छूट गया, उससे कट्टी हो गई, उससे ऐसा हो गया, परेशान रहते। ये तो बड़ी Aazma'ish है कि सामने से बुराई के लिए दावत मिल रही है, फिर अपने आप को बचा लेना, ये अल्लाह की ख़ास तौफीक है।
क्या कहना, अल्लाह ताला ने Yusuf Alaihi Salam को बचाया। अब वो अपनी जान के लिए कहाँ जा रहे हैं? रब्बि सिज्नु अहब्बु इलैया मिम्मा यदूननी इलैहि, सूरह यूसुफ सूरह नंबर बारह आयत नंबर तैंतीस, मेरे रब मेरे लिए जेल खाना बेहतर है। तो मैं उन भाइयों से कहता हूँ, उन बहनों से कहता हूँ जिनके लाडले को, प्यारे को नाहक जेल में डाला गया है, आप बहुत परेशान हैं। याकूब अलैहिस्सलाम भी परेशान थे, रो रो कर उनकी आंखें सफ़ेद हो गई। याकूब अलैहिस्सलाम का रोल अदा करे। Yusuf Alaihi Salam jail के अंदर हैं। उसके बाद क्या हुआ? इसलिए मैं अपने उन भाइयों से भी कहता हूँ, अगर आपको भी वहाँ जाना पड़े और आपके साथ कोई परेशानी है, नाहक कभी कुछ हो गया तो घबराइए नहीं। Yusuf Alaihi Salam हैं, उनकी Aazma'ish हुई, कल क़यामत का दिन होगा, Yusuf Alaihi Salam आगे हैं तो कम से कम आप तो पीछे पीछे रहेंगे, तो एक तसल्ली मिलती है। जब लोगों ने Yusuf Alaihi Salam जैसे नेक नबी को जेल में डाला तो नाहक हमें और आपको भी डाला जा सकता है, तो घबराने की कोई बात नहीं। बंदा कभी नहीं घबराता, कभी शिकवे शिकायत नहीं करता। मोमिन बंदा जो है वो हालात का शिकवा शिकायत नहीं करता, अरे ये ऐसा हो गया वैसा हो गया, भाई ये लिखा है, ये चीज़ होनी है, ठीक है हो रही है, अब हमको रास्ते निकालना। तो Yusuf Alaihi Salam jail के अंदर हैं। या साहिब सिज्न अरबाब मुतफ़र्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल क़हार, सूरह यूसुफ सूरह नंबर बारह आयत नंबर उनतालीस। मेरे जेल के साथियों ये बतलाओ, बहुत सारे अल्लाह बेहतर है या एक अल्लाह जो ज़बरदस्त है? फिर उसके बाद दो आदमी ने ख्वाब देखा तो एक से कहा तू बच जाएगा, और एक से कहा, अब कौन था किससे कहा, कहा तुम में से कोई एक बच जाएगा और एक की गर्दन उड़ा दी जाएगी। फिर बादशाह ने ख्वाब देखा कि मोटी मोटी गाय को दुबली दुबली गाय खा रही है। फिर कहा मोटी मोटी बालियां हैं, दुबली दुबली बालियां हैं, मोटी मोटी बालियां हैं और पतली पतली बालियां हैं, इसका मतलब क्या है? तो दरबारियों ने कहा बादशाह सलामत ये ख्वाब सही नहीं है। लेकिन जो छूट कर आया था उसने कहा कि यूसुफ नाम का एक आदमी जो जेल में है वो बता सकता है। तो वो आके पूछा तो कहा यूसुफ अय्युहा सिद्दीक, सच्चे यूसुफ आप बताइए ख्वाब की ताबीर क्या हो सकती है? तो Yusuf Alaihi Salam ने यह कहा इसका मतलब यह है कि शुरू के सात साल तक बारिश होगी, फिर बीच में सात साल बारिश नहीं होगी, फिर दोबारा बारिश हो जाएगी। तो जब बारिश होगी तो दाने को बाली ही में छोड़ देना है, निकालना नहीं है, ताकि सात साल जब बारिश ना हो तो उसमें लोगों के काम आए। इतना अच्छा आदमी और जेल में बंद रहे, ये कैसे हो सकता है? तो कभी-कभी ऐसा भी हो जाएगा, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल नाहक पड़े हुए हैं। कई लोगों के बारे में आपने सुना भी होगा, अखबार में पढ़ा भी होगा, टेलीविज़न पे देखा होगा, पच्चीस साल के बाद, तीस साल के बाद सुप्रीम कोर्ट ने बाइज्जत बरी कर दिया, देखा होगा। तो घबराने के बाद एक Aazma'ish लिखी थी, वो हुई। अब इतने साल कौन लौटाएगा? कोई नहीं लौटा सकता। कौन लाने वाला? कोई नहीं ला सकता। तो Yusuf Alaihi Salam अंदर हैं। उसके बाद क्या हुआ, जब बादशाह के ख्वाब की ताबीर बयान कर दी तो बादशाह ने कहा अरे बुला के लाओ।
तो जैसे बुलाने के लिए लोग आए तो Yusuf Alaihi Salam ने क्या कहा, सूरह यूसुफ सूरह नंबर बारह आयत नंबर पचास से बावन तिरपन तक पढ़िए। चलिए बादशाह आपको बुला रहे हैं। नहीं, मैं नहीं जा सकता। उन औरतों का क्या हुआ जिन औरतों ने अपने हाथ काट डाले थे, क्या हुआ उन औरतों का? तो फिर कहा कि जाओ अपने बादशाह से कहो उन औरतों से पूछे क्या हालत है। तो उन औरतों से पूछा गया कि यूसुफ के बारे में ज़रा बताओ कैसे थे वो। तो फिर वो जो औरत थी अज़ीज़ Misr की बीवी, उसको Zulekha कहा जाता है। कुरान और हदीस में नाम तो नहीं आया इसलिए नाम क्या जिक्र किया जाए, लेकिन एक चीज़ मशहूर है, तफसीरी रिवायत है, इसराइली रिवायत है, मशहूर है, इसलिए मैंने कह दिया। तो उस औरत ने कहा अलआन हससल हक अना रावतहु अन नफ्सी व इन्नहु लमिन सादिकीन। जी हक वाज़िह हो गया, मैंने ही बहलाया फुसलाया था, वो सच्चे लोगों में से है। तो जो इल्ज़ाम आपके ऊपर लगा है जब तक के बाइज़्ज़त बरी ना हो जाए नहीं निकलना। और अल्हम्दुलिल्लाह नाहक इल्ज़ाम लगा तो बहुत सारे लोग बाइज़्ज़त बरी हो गए। तो एक बड़ी परेशानी आई, उनके अम्मी के लिए भी परेशानी, अब्बू के लिए परेशानी। तो याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी बहुत परेशान रहे। इसलिए याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह कहा इन्नमा अशकू बस्सी व हुज़नी इलल्लाह। ये छोटी सी आयत है, इसको याद कर लीजिए। सूरह यूसुफ सूरह नंबर बारह आयत नंबर छियासी। मैं अपना मामला, अपनी शिकवे शिकायत अल्लाह के दरबार में रखता हूँ। तो याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा मेरा गम अब अल्लाह की तरफ है और मेरी शिकायत अब अल्लाह की तरफ है, अल्लाह ही मामले को हल करेंगे। तो अल्लाह ही रास्ते निकालते। तो देखा आपने, जो भाई परेशान है, जो बहनें परेशान हैं, लोग परेशान हैं, कुछ लोग इस नाहिए से भी परेशान हैं कि उनके लाडले को, प्यारे को नाहक जेल में रखा गया है। तो घबराने की कोई बात नहीं। Yusuf Alaihi Salam की ज़िंदगी को पढ़िए, याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी को पढ़िए, तसल्ली मिलेगी, सुकून हासिल होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।